तो एक सवाल है पार्थ पटेल का क्यूपिट के बारे में सवाल है 300 के भाव पर इन्होंने लिया है च्छे महीने के एसाब से पूछ रहे हैं कि बेचने नया खरीदें या जो है सो रखे रहे हैं इसमें तो अच्छा देख रहा है कंपनी पैसा बना रही है और आपने खरीदा है अब यह कि अपरेल मही में कभी खरीदा होगा तो मुझे लगता है ठीक ठाक है रख सकते हैं अब इतना आपने उस पर मेंद किया है तो रख लीजिए अब अब आट लीस्ट अब इसका वैले इसका वैले वैलेट करने के लिए तो मेरे पास 234, 35 के पहले कुछ बनता नहीं है लेवल देखने के लिए विकास उस तरह से इसका प्राइस मूव हो रहा है तो बहुत ज्यादा होप लग रहा है इसमें और आप देखिए अगर 230, 35 अगर आपके डिपेंट करता है कि ट्रेलिंग कहां रखना जाते हैं ट्रे अगर आप अपने ट्रेल करना चाहते हैं तो वह भी कर सकते हैं और नहीं तो 240 के फाइनल स्टॉप लॉस के साथ आप दो होड़ कर सकते हैं मुझे ऐसा लगता है कि कुछ कुछ तो ठीक हो रहा है अब रिजल्ट मन्त है तो फिर मुझे बोलना पड़ेगा कि अगर रिजल् अगर आप बड़ा रेंज जिसके अंदर मतलब बार बार यह उपर नीचे उपर नीचे हो रहा है और उसके अंदर कई बार अलग अलगत रह एक छोड़े ट्रेंड बन रहे हैं मतलब एक ट्रेडिंग के लिहाज से जो शौट अम ट्रेडर से उनके लिए तो बहुत मौकी म कि इसमें जो डिरेक्शन है वो बहुत क्लियर समझ में आ रहा है और वो डिरेक्शन यहीं है कि बहुत लंबे कंसालिडेशन के बाद बिसने इंपूर्ड मेरे कहले से इसका चुकि कंपनी बहुत चोटी है अगर इसमें जून के बाद से अभी तक जितने टॉप बन रहे थे उनको मिला करके देखें तो अभी दो बार इस ट्रेंड लाइन से ऊपर जाने की इसने कोशिश की है मतलब बंद तो नहीं हुआ है लेकिन हाँ अभी पिछले हफते भी इसके उपर जाना चाह रहा था आज भी इसने इसके उपर एक अटेम्ट लिया है और नीचे की तरफ भी देखें तो वैसे ही एक ट्रेंड लाइन बनती है लेकिन आप फिर हो सकता है उसे कैंसल भी कर दे हैं कि नहीं मान्य नहीं है अगर जून से भी तक के पैटर्म को देखें तो इसको देखकर क्या कहना चाहेंगे आप अपका सपोर्ट लेंड ठीक है तो इसमें खराबी नहीं है और उसमें आपको टूपॉर्टी का स्टॉप्लस वह भी लागे देगा और दूसरी चीज़ आपका जो अपर टेंड लाइन है ना इन सब स्टॉक्स में प्रॉब्लम के आप अपर ट्रेंड लेंड के उपर क्लो जे तो फिल्हाल मतलब इनके लिए एक सारसंशेप में सला मतलब 310 के हिसाब से इन्हें अभी करना क्या है लेकि मुझे जो दिखाई देर है तो ठीक दिख रहा है तो मतलब वोल्ड करें फिर 310 आ जाएगा इनका या फाइदे में रहेंगे फिर बाद में अगर छे महिने के लिए भी लिया था पार्थ पठेल जी तो कहीं पर स्टॉप लॉस रखना चाहिए था स्टॉप लॉस नहीं रखना है यह वाली थिवरी वहीं पर लगती है जहां पर कंपनी प्रोवें ट्रैक रिकॉर्ड वाली हो अच्छी मजबूत कंपनी हो वहीं पर शुमेश जी कहते हैं कि दो महिने का रिजल्ट देखना है मतलब दो बार का दो क्वार्टर का रिजल्ट देखना है नहीं तो छे महिने के लिए पैसा लगाया है उसको तो एक तरह से आप शॉर्टर्म ट्रेड ही समझे उसमें स्टॉप्रस कहीं लगाना ही चाहिए था आपको 310 से नीचे बहुत आ गया बहुत तगड़ा नुकसान आपने देख लिया था कहीं पर बेसिक रूल्स जो हैं उसके चलते आपको यह दिक्कत आई है लेकिन चलिए ठीक है उम्मीद है अब की शायद आपको पैसा वापस आ जाए